हलो बच्चों, गुड मॉनिंग, कैसे आप लोग, I hope आप लोग अच्छे हैं, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, देखिए मैं आपके लिए अलग लग वीडियो लेके आती रहती हूँ, आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ, वो नोटिस राइटिंग का है, मैं आपके ल the cultural secretary of your school, आप अपनी स्कूल के cultural secretary है, यहां देखिए, स्कूल का नाम या आपका नाम नहीं दिया है, तो आप अपनी मर्जी से ले सकते हैं, ड्राफ्ट नोटिस इन अबाउट 50 वर्ट, वर्ड लिमिट 50 वर्ट, informing the students about an inter-house rangoli making competition being organized in the school, आपके स्कूल में एक rangoli making competition होने वा पाईना है, तो चलिए हम नोटिस लिखते हैं, देखिए आपको स्क्रीन पे नोटिस लिखा होगा, मैंने मर्जी से स्कूल का नाम लिया है तारिक लिए, तो आप भी ले सकते हैं, पहले तो एक ब्लॉट बनाया है, उसमें सबसे ऊपर मैंने स्कूल का नाम लिखा है, ABC International School Se कर और इसके नीचे left hand side में मैंने date डाली है 10th of October 2022 10 10, 2022 और तीसरी लाइन में मैंने notice block letters में N O T I C E notice heading डाला है इसके नीचे notice का हमें subject लिखना है कि ये notice किस चीज के लिए है तो वो है Interhouse Rangoli competition ये सब आप colorful बना सकते हैं so that सब की नजर पड़े अब हम आते हैं हमारे main notice पर all the students are hereby informed that the school is going to organize an interhouse Rangoli competition on 18th October 2022 कि सारे students को inform किया जाता है कि school जो है वो एक interhouse Rangoli competition organized करने वाला तारीक है 18 October देखिए इसमें जो difficult थोड़े से बड़े से spelling से वो मैं आपको read out करके बता देती हूँ अब जो बड़ी-बड़ी spelling है उसमें है informed I-N-F-O-R-M-E-D informed organize O-R-G-A-N-I-S-E organize interhouse I-N-T-E-R-H-O-U-S-E interhouse Rangoli R-A-N-G-O-L-I Rangoli competition C-O-M P-E-T-I-T-I-O-N competition वैसे ही सारी spelling से आपको question भी उसमें भी मिल जाएंगी ठीक है ना फिर notice का हमने एक हिस्सा पढ़ा था next है the theme of the Rangoli is pollution free Diwali Rangoli की जो theme है वो है pollution P-O-L-L-U-T-I-O P-O-N pollution free Diwali यह theme है the interested students may give their names to the undesigned latest by 19th of October 2022 interested I-N-T-E-R-E-S-T-E-D interested students may give their names to the undesigned जो नीचे जिसने signature किये है उनको नाम देने है latest by 9th of October 9 October से पहले पहले 9 October last date है नीचे signature है signature में मैंने जिसे सुभाष लिखा है आप कुछ भी लिख सकते हैं आप अपना नाम भी लिख सकते हैं ABC और इस तरह से भी लिख सकते हैं और नीचे फिर लिखा है cultural secretary ये उसका पद है तो ये इस तरह से notice लिखा है I hope आपको ये समझ में आ गया होगा एक request है आप वीडियो को लाइक और शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों में शेर कीजिए ताकि आप जो फाइदा उठा रहे है वो आपके दोस्तों को भी मिले हम अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तिल दान stay tuned with me thank you